तो एपिसोड की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि कैसे फीमेल लोकी सी ट्वेंटी से सारी इन्फॉर्मेशन निकलवाती है और वो सीसीटीवी के थ्रू देख लेती है कि टीवीए के मिनट मैन यहाँ पे आ चुके हैं और लोकी भी उनके साथ है। और फिर हमें आगे का सीन दिखाया जाता है जब फीमेल लोकी टाइम डोर से टीवीए के हेडक्वार्टर्स में ही आ जाती है। वहां पे जाके वो पहले तो एक सोल्जर को वश में करने की कोशिश करती है, लेकिन क्योंकि उसका जादू यहाँ पे नहीं चलेगा, इसी वजह से वो उन सभी सोल्जर से लड़ना शुरू कर देती है। थोड़ी देर बाद लोकी भी टाइम डोर से इधर आ जाता है और उसके हाथ में दो खंजर होते हैं। वो फीमेल लोकी को ढूंढ लेता है और इनके बीच में तू तू मैं मैं होने लग जाती है, जिस वजह से ये लड़ने लग जाते हैं। और जब ये लड़ रहे होते हैं तो पीछे से रेवोना अपने दो सोल्जर्स के साथ आ जाती है, लेकिन फीमेल लोकी लोकी को पकड़ के उसके गले पे तलवार रख देती है और कहती है कि अगर तुम आगे बढ़े तो मैं इसे मार डालूंगी। तो रेवोना को तो वैसे भी कोई फर्क नहीं पड़ता और वो कहती है मार डालो। लेकिन तभी लोकी फीमेल लोकी से टेम्पैड ले लेता है और टाइम डोर एक्टिवेट कर देता है और हमें दिखाया जाता है कि ये कहीं और ही आ जाते हैं। फीमेल लोकी टेम्पैड उठाने जाती है, लेकिन लोकी उसे पकड़ लेता है और वो वो टाइम पैड खुद ले लेता है। किसी तरह फीमेल लोकी वो टाइम पैड ले लेती है, लेकिन वो देखती है कि इसमें बैटरी नहीं होती और बिना बैटरी के ये लोग यहाँ से नहीं निकल सकते हैं। वो लोकी को मारने की तो कोशिश करती है, लेकिन यहाँ पे लोकी अपना जादू को इस्तेमाल कर पाता है और वो टाइम पैड ले लेता है। फीमेल लोकी लोकी से लड़ने की कोशिश करती है, लेकिन तभी जहाँ पे ये लोग मौजूद होते हैं वहां पे एक मीटियोर गिरता है। अब ये सोचते हैं कि ये आ कहाँ गए हैं और ये बाहर निकलते हैं तो इन्हें पता चलता है कि ये ईयर 2077 में आ गए हैं, लेमेंटिस वन पे। और ये एक ऐसा चांद होता है जो कि एक प्लेनेट से टकराने वाला होता है। इसका मतलब ये एपोकलिप्स में फंस चुके होते हैं। तो किसी तरह ये बच बचा के एक और शेल्टर में पहुंचते हैं। वहां पे फिर से इनकी बहस हो जाती है और इधर फीमेल लोकी लोकी को वश में करने की कोशिश करती है, लेकिन उसका ये जादू नाकामयाब रहता है। ये फिर से लड़ने की सोचते हैं, लेकिन बातचीत करके मामला सुलझा लेते हैं और ये डिसाइड करते हैं कि यहाँ पे मरने से अच्छा है कि ये टेम्पैड को रिचार्ज करे और यहाँ से निकले। तो लोकी लगातार बोलता रहता है कि हम टीम बन के काम करते हैं, लेकिन फीमेल लोकी इस बात से इनकार करती है और आगे चल के एक कस्बे में पहुंचते हैं। वहां पे फीमेल लोकी लोकी से टेम्पैड मांगती है, लेकिन वो उस पर भरोसा नहीं करता। जब ये थोड़ा और आगे जाते हैं तो इन्हें एक घर मिलता है, वहां पे एक औरत होती है और ये दोनों ही उसके घर में घुस के टेम्पैड रिचार्ज करने की सोचते हैं, लेकिन उसके पास एक हथियार होता है और वो इन दोनों को पछाड़ देती है। फिर ये शांति से उससे पूछते हैं कि मामला क्या है, तो वो बताती है कि यहाँ के सभी लोग इस प्लेनेट को छोड़ के जाने वाले हैं आर्क में, जो कि एक ऐसा स्पेसशिप है जो लोगों को इस प्लेनेट से दूर लेके जाएगा। तो ये लोग पूछते हैं हम वहां पहुंचे कैसे, तो वो औरत बताती है कि तुम शहर के कोने से एक ट्रेन ले सकते हो, उधर से तुम आर्क तक पहुंच पाओगे। तो ये लोग ट्रेन की तलाश में निकल जाते हैं और वहां पे काफी लंबी लाइन लगी होती है। तो लोकी वही के एक सोल्जर में बदल जाता है और फीमेल लोकी को बंदी की तरह ले जाने लगता है। अब आगे जहाँ पे टिकट चेकिंग हो रही होती है वहां पे इनको रोका जाता है और इन पे शक हो ही गया होता है, लेकिन फीमेल लोकी अपनी ताकतों का इस्तेमाल करके उस सोल्जर को अपने वश में कर लेती है और फिर ये दोनों अंदर चले जाते हैं। वहां पे अलग-अलग टॉपिक्स पे बात करते हैं, जैसे कि लोकी की माँ के बारे में और उन्होंने ये जादू कैसे सीखा। इसके अलावा ये प्यार की बातें करते हैं और ऐसा लगता है कि जैसे कि लोकी को फीमेल लोकी से प्यार हो गया है। लोकी वाइन पीता है और उसी ट्रेन के सफर में जब फीमेल लोकी आराम कर रही होती है और वो उठती है तो देखती है कि लोकी पूरी तरह से टल्ली हो चुका है और उसको खुद का भी होश नहीं है। वो गाने गा रहा होता है और मजे कर रहा होता है। तभी वहां पे एक आदमी को इन पे शक हो जाता है और वो बाहर जाता है सिक्योरिटी बुलाने के लिए। फीमेल लोकी लोकी के पास आके कहती है कि तुमने अपना भेस फिर से क्यों बदला, इससे हम पकड़े जा सकते हैं और मुझे ऐसा लग रहा है कि आगे कुछ गड़बड़ होने वाली है। तो यहाँ पे पीछे से सोल्जर्स आ जाते हैं और वो पूछते हैं कि आपकी टिकट कहाँ पे है और लोकी के पास टिकट तो होती नहीं है और जब वो अपने जादू से टिकट बनाने की कोशिश करता है तो वो इतना टल्ली होता है कि वो टिकट के बजाय उन्हें आतिशबाजी दिखा देता है। फिर ये लोग लड़ना शुरू करते हैं और फीमेल लोकी भी लड़ना शुरू करती है। ये दोनों जब लड़ रहे होते हैं तो उनमें से दो सोल्जर्स लोकी को उठा के ट्रेन से बाहर फेंक देते हैं। अब फीमेल लोकी को रियलाइज होता है कि टेम्पैड भी लोकी के पास ही है तो वो भी बाहर कूद जाती है। अब यहाँ पे फीमेल लोकी को गुस्सा आता है और वो लोकी के गले पे तलवार रख देती है और कहती है कि टेम्पैड दो। तो जब लोकी टेम्पैड निकालता है तो देखता है कि वो पूरी तरह से टूट चुका है और उनकी आखिरी उम्मीद भी यहाँ पे गायब हो चुकी होती है। फीमेल लोकी को काफी गुस्सा आता है, लेकिन उसके बाद ये बैठ के आराम से बात करते हैं कि हमें क्या करना चाहिए और ये डिसाइड करते हैं कि इनको यहाँ से निकलने के लिए उस स्पेसशिप का ही इस्तेमाल करना होगा, क्योंकि वैसे भी ये पूरी जगह तबाह ही होने वाली है और इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि अगर हम वो स्पेसशिप चुरा भी लेंगे तो। तो इनका यही प्लान होता है और ये आर्क की तरफ बढ़ना शुरू कर देते हैं और फाइनली ये उस सिटी तक पहुंच जाते हैं जहाँ पे आर्क होता है और यहाँ पे लोग मारामारी कर रहे होते हैं क्योंकि कई ऐसे लोग होते हैं जिनको टिकट्स नहीं मिली होती और वो स्पेसशिप पे नहीं चढ़ पाते। तो लोकी और सिल्विया को यहाँ पे आर्क पे चढ़ना होता है तो इसलिए वो घूम के जाने का डिसाइड करते हैं और वहाँ पे उनको कुछ सोल्जर्स मिलते हैं जो कि इनसे लड़ते हैं और ये भी उनसे लड़ते हैं। ये पूरी जी जान से आर्क की तरफ जाने की कोशिश करते हैं, लेकिन तभी एक एस्ट्रॉयड आता है और वो पूरे आर्क स्पेसशिप को तबाह करके रख देता है। वहां पे कई लोग अपनी उम्मीद तोड़ देते हैं और सिल्विया भी वहां से चली जाती है और लोकी भी खड़ा होकर बस देखता रहता है। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को Subscribe करना मत भूलेगा। और अगर आप मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरे पेज की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।